नमस्कार भाइयों और बहनों, junglee medicine यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको एक दिव्य वनस्पति की जानकारी देने वाले हैं जिसका नाम है काकजंघा। यह वनस्पति अनेक औषधीय और चमत्कारी गुण रखती है जिसकी जितनी प्रशंसा की जाए कम है। आज हम आपको इसकी संपूर्ण जानकारी और इसके औषधीय फायदे बताने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा क्योंकि जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है। और यदि आप दुनिया की सभी प्रकार की जड़ी बूटियों की पहचान और उनके औषधीय फायदे जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी प्रकार के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। इस वीडियो को लाइक कीजिए और देखते रहें। यह काकजंघा का पौधा वर्षाकालीन होता है जो अधिकतर सड़कों के किनारे, खेतों पर, खाली पड़ी जमीन पर और जंगलों में अधिक देखा जाता है। यह अपमार्ग प्रजाति का ही एक भेद है। यह पौधा झाड़ीनुमा होता है और ये जो पौधा आप देख रहे हैं लगभग ये चार या पाँच फीट के आसपास होगा। इस पर इस तरह के गुलाबी रंग के फूल खिलते हैं जो बहुत छोटे छोटे होते हैं और इस पर इस तरह के पत्ते भी लगते हैं। यह संपूर्ण पौधा रोएदार होता है और अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नाम से इसको जाना पहचाना जाता है। इसके कुछ विभिन्न नाम हैं, जैसे कि Sanskrit में इसको काकजंघा, नंदीकांता, सुलोमासा, Hindi में काकजंघा, Kannada में cheebee gida, गुजराती में काकजुंगा, तमिल में चेबीरा, नेपाली में पित्त पत्र, बंगाली में नास कागा और Marathi में नास भागा आदि नाम से जानते हैं। इसका वानस्पतिक नाम है Peristrophe bicalyculata. हो सकता है आप इसे किसी और नाम से जानते हो। कमेंट करके आप जरूर बताएं कि आप किस क्षेत्र के हैं और इसको क्या नाम से जानते हैं। आयुर्वेदिक मत अनुसार काकजंघा कफ पित्त शामक, वर्ण प्रशासक, लघु कटु, कषाय तथा तीक्त होता है। यह ज्वार, वर्ण, कंडू, विष, विषम ज्वार, रक्तपित्त, कुष्ठ, कृमि रोग आदि नाशक होता है। चलिए अब जानते हैं इसके कुछ महत्वपूर्ण औषधीय प्रयोग। वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। उदर विकारों में काकजंघा एक महत्वपूर्ण औषधि मानी जाती है और इसको विभिन्न तरीके से प्रयोग किया जाता है। जैसे अजीर्ण होने पर एक से दो ग्राम काकजंघा का चूर्ण यानी कि इसके पंचांग का चूर्ण सुबह शाम लेने से अजीर्ण रोग ठीक होता है। सभी प्रकार के अतिसार रोग में इसकी जड़ का एक से दो ग्राम चूर्ण बहुत ही अच्छे लाभ देता है और यह तुरंत लाभ करता है। पेट में कीड़े हो जाने पर काकजंघा का दस से बीस एम एल की मात्रा में क्वाथ पिलाने से पेट के कीड़े नष्ट हो जाते हैं। जिन लोगों को दांतों में समस्या है, दांतों में कीड़ा लगा है, वह इसकी जड़ को चबाकर दातुन करते हैं या फिर इसकी जड़ को दबाए रखते हैं दांतों के बीच में, तो इससे दांतों का कीड़ा नष्ट हो जाता है। कान के सभी प्रकार के रोगों को दूर करने के लिए काकजंघा के स्वरस को तेल में सिद्ध करके रख लें, फिर इस तेल को एक एक दो दो बूंद कान में डालने से कान के सभी रोग नष्ट होते हैं।
सिरदर्द होने पर काकजंघा के पत्तों का बफारा लेने से सिरदर्द तुरंत ठीक हो जाता है। जो महिलाएं प्रदर रोग से परेशान हैं वह इसकी जड़ का चूर्ण एक से दो ग्राम मात्रा में चावल के धोवन के साथ लेते हैं तो बहुत ही जल्दी और अच्छे आराम मिलते हैं। काकजंघा का पौधा चर्म रोगों में और घावों को जल्दी भरने में बहुत ही उपयोगी है। यदि किसी धारदार वस्तु से या छुरी आदि से कोई अंग कट जाता है तो वहां पर काकजंघा के पत्तों को पीस कर लेप कर देने से घाव बहुत ही जल्दी भरने लगता है तथा पीव और पीड़ा भी शांत होती है। कुष्ठ रोग दूर करने के लिए काकजंघा के पत्ते, कपास के पत्ते और मूली के बीज को बारीक चूर्ण बनाकर मट्ठे में मिलाकर लेप करने से कुष्ठ रोग ठीक हो जाता है। खुजली रोग में इसके पत्तों को पीसकर लगाने से खुजली रोग ठीक हो जाता है। इसकी जड़ को पीसकर दांत पर लगाने से दांत ठीक हो जाता है। इसकी जड़ का चूर्ण एक से दो ग्राम मात्रा में दूध के साथ सेवन करने से टी बी रोग ठीक होता है। जिन लोगों को अनिद्रा की समस्या है यानी कि नींद नहीं आने की समस्या है, वह इसकी जड़ को तकिए के नीचे रखकर सोएं तो उनको नींद अच्छी आती है। बुखार में इसके पंचांग का क्वाथ बनाकर सेवन करने से बुखार में लाभ मिलता है। यदि आप भी इस काकजंघा पौधे का कोई उपयोग जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हो सकता है आपकी दी हुई जानकारी किसी के काम आ जाए। आशा करते हैं कि आज की जानकारी आपके लिए लाभकारी रही होगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि मन में किसी प्रकार का सवाल या कंफ्यूजन है तो कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं आपको एक नई जानकारी के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।